मेरा नाम यासमीन कमल किशुर मिश्रा है, मैं कमल किशुर मिश्रा जी की वाइफ हूँ और मेरे हस्मेन ने कॉल किया था, साड़े ग्याराप ऑने बारा बज़े लगवग तो वो फोन पे परेशान थे जिस के वाचे से मैं परेशान हुई, मैंने कहा कि क्या हूँ, कोई दीक्कत है, कोई बात है उन्हें नहीं, मैंने कहा तभीत खराबे बोले, ठीक है, मैं सो रहा हूँ, तुम सोजाओ तो मेरा दिल परेशान हुआ, मैं सोची लाँ तक्रीबन तीन बच रहा था तो मैं चली गए उनके पास, जाती रहती हूं मैं यही अबरो इस्पिरिंग में पास में घर है, तो मैं गई तो मैंने देखा उनको कि वो एक आईशा सुपिरिया एमन मॉडल है, उसके सब गाड़ी में बैठ करके रोमेंस कर रहे है, मना रहे है मैं गई तो वो मेरे को देखे, और देखने के बाद वो गाड़ी को मेरे उपर चड़ा दिये, वो प्रोड्यूसर है, उन्होंने मूवी बनाई है, शर्मा जी की लग गई, देहाती डिसको, खली बली, तीन मूवी के प्रोड्यूसर हैं वो, और फाइनली उनकी तबियत मुझे लगी, खराबे उलजन में थी, मैं दो मरतबा गई, एक मरतबा नहीं मिले, फिर मैं कॉल की, फिर कॉल रिसीव नहीं किया उन्होंने, फिर मैं दुबारा गई, तीन बज़ रहता तकरीवन, तो मैं गई तो देखी, वो लड़की के साथ गा उसको देखी मैं, तो मैं पीछे से निकल के इधर गाड़ी के पीछे से इधर आने लगी, तो पहले तो उन्होंने पीछे आटो से में आई थी, तो पहले तो उन्होंने पीछे मुझे ऐसे पुश किया, गाड़ी से पुश किया, तो मैं आटो के बीच में और गाड़ी के पीच में एकदम दब गई तो आटो वाला निकलते हुए चिलाया आरे रहे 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 तो वह ऑटो भी एकदम ऐसे टेड़ा हो जाता है फिर उसके बाद मैं इधर गई मैंने क्या कर रहे हैं आप क्या कर रहे हैं आपको दिखनी रहा है आप बाहर निकली मुझे बात करनी है बस उन्होंने फटाइक से गाड़ी को ऐसे गुमाया और मेरे लेफ्ट वाले इधर यहां पे चढ़ा दिया उन्होंने फिर उसके बाद मैं सीधा गिरी गिरी मेरे सर्वट गया मियां बेट हम यहां पे ठाके लगे मेरे को तीम और उसके बाद दुबारा से पईया ऐसा ग उन्होंने गाड़ी का टायर और यहां गुटने के ऊपर से वो लेकर के निकाले इतने में वाच्मेन दादा और भी चार पांच लोग वहां पर साथ लोग जो मवजूद थे वहां पर सब दोड़ के आए और बहुत कस के चिला है तो उन्होंने वो मेरे हस्बेंट जो कमल नहीं तो पीछे वहां जो टायर है न वह भी चड़ा देते फिर वह रुग गए वह निकाले मेरे को वाच्में दादा गड़ दादा आए उन्होंने वह मेरे को निकाले फिर यह गाड़ी लेकर बगे लेकर इतना सा इंसानियत नहीं दिखाया उन्होंने कि वह उतर के आईशा सुपिरिया मॉडल जो है उससे उनको बहुत प्यार हो उनको एक्चली उनकी प्रॉब्लम है कि वह चलते फिरते कोई मॉडल, कोई एक्टरस, कोई लड़की, कोई अच्छी लगती है न तो उसको प्यार का वह जारा शॉपिंग कराते हैं, पैसा दिखाते हैं, कि ये अपडी है, वो करोड़े, ये है, फलाना डिकाना दुनिया भर की चीज़े उनके सामने में रखते हैं, और पटाने का कोई मौका नहीं छोड़ते हैं, फिर उसके बाद उनको सिंदूर, मंगल सुत्र वाला वो हस्बेंड बन जाते हैं, चार दिवारी के अंदर, तो आ अभी भी के रिलेशन में रहने लगे, और मुझे मार करके घर से बार निकाल दिया, एक वीडियो मेरे पास है, जिसमें वो बोलते हैं, कि मैं तलाग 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 देता हूँ, जाओ निकलो, तो उनको प्यार का बुखार है, बहुत तगड़ा वाला, और वो एक बार नह इचा नहीं छोड़ी, 14 फरवरी से ले करके अभी तक वो मॉडल को मैं कर रही हूँ, कि देखो मेरे हस्बेन ऐसे ऐसे हैं, प्लीज अगर हो सके तो हम दोनों की जिन्दगी से चली जाओ, वो जाती है, आती है, जाती है, आती है, इनका भी नाटक सेम है, उनका भी सेम है, उसी के वज़े से मेरे को तीन मरतबा मारे और बहुत बुरी तरीका से मारे, जिसका पूरूफ है मेरे पास, गाड़ी चड़ा दिया है, वो तो 19 ऑक्टूबर को अबरोई स्पिरिंग में ना होते, उधर ना होते तो शायद मैं पूरूफ भी नहीं कर पाती, तो वो चीज है, बस अभी क्या हो, इसका कंप्लेंट जो है, वो अंबोली थाना में हुआ है, और अंबोली थाना से अभी तक उनको कुछ भी कोई, एक्शन कुछ भी नहीं लिए, ना तो आईशा सुपेडिया, एमन को बुला करके, या कॉल करके कुछ भी पूचा गया, या कोई भी इ स्ट्रेट्मेंट लिया गया, कुछ नहीं किया, तो आपका सक पूंता कैसा मुलकात हुआ, कैसे आपका सक मिले, कैसा सक पहरी हुआ चाहिए, दो हजार तेरा उनीस, दो हजार तेरा पांच नॉम्बर को मैं भोजपुरी मुवी की शुटिंग करने के लिए लखनो गई, व और मैं अल्ला का शुकर है कि मैं बहुत अच्छी, जब अभी 35 साल की एज में दिख रही हूँ, तो उस टेम में भी अच्छी दिख रही हूँगी, मैं शादी शुदा थी, मेरे तीन बच्चे थे, ये भी शादी शुदा, दो बीबी, और पांच बच्चे के बाप, उसके बाद मैं बोली कि चलो ठीक, अगर आपको मुझे आपसे प्यार है, तो हम लिविंग में रह लेते हैं, और उसके बाद भी उन्होंने का नहीं मुझे शादी करनी है, अशादी के लिए इतना जादा उन्होंने चार मेने श्ट्रगल किया, लखना उटो मुंबई एक कर दि मैं जूट बहुत से लगती हूँ, जिस कॉलोनी में मैं रहती हूँ, साइनी में, जितने भी मैं चार-पांच घर से सब को बुलाई थी कि कल को मेरे पर कोई गंदा ब्लेम ने लगे महले में, समाज में रहने में मुझे बहुत अच्छा लगता है, तो मैं समाज के हिसाफ स चलना चाहती हूँ, तो सब लोगों को बुलाई थी, जिसके घर में मैं रेंट पर रहती थी, उन्हें फ्लोर पे दो थी लोग थे, अंकल और भी सबने सबसे बात चीत हुई, उन्होंने कहा कि मैं जो कहेंगे करूँगा, लेकिन मुझे श्यासन से शादी करनी है, तो 2013 में पांच नौमबर से सिल्सिला चला, पांच नौमबर के बाद इन्होंने 20 फरवरी को मुसे शादी की, मुसलीम रिती रिवास से कवारब बन करके, मैं शादी शुदा थी, मैं तीन बच्चे की मा थी, मैंने अपने कुछ भी अपना नहीं छुपाया इन से, कुछ भी नहीं मैं फिल्म इटेश्टुप इसन इसेरे की से तुर्स कर थो दिना, जो बड़ा दुच किया, अपने दम पी किया, और एजत महबद से काम हासिल की अशिस्ट tack का ख़ा भी कहो कि नियुग की, तो मुझे एड मारे मिलता था, ये बंदा इस टरिका थे से। हुआ और मेरा काम मेरा सिम तोड़के फेक दिया काम मेरा काम छुड़वा दिया बोला यासमीन तुम सिर्फ मुसे शादी कर लो मैं तुम्हारे बच्चों की जिंदगी भर जो भी जरूरते हैं सब कंप्लीट करूंगा तुमको सिर्फ तुमको जिंदगी में कभी तकलीफ ने दूँगा ना कभी धोका दूँगा मेरे अंकल जो चुट ऐसे ऐसे बजा के वो ले थे यासमीन छे महीने में याशी करके छोड़ देगा तुमको लेकिन मैं सब की बात काट करके इस आदिमी पर भरोसा करके शादी की कोट में निकाह हुआ इन्होंने अपना नाम पहले मुस्लिम कुबूल किये निकाह हुआ इन्होंने अपना नाम कनवर्ड किया मेरे पास बहुत सारा प्रूफ नहीं था जैसे लिए तीन तलाग का माइने था, अभी मोदी जी ने हटाया है इस चीज़ को, तो उस ट्रेम मेरे हस्बन आउट अफ कंट्री है, साओधी में, जो मेरे एक्स हस्बन है, उन्होंने मुझे फोन पे तलाग दिया था, दो हजार ग्यारे से, दो हजार नौ से साओधी में वो, उन्हों ने मुझे फोन पे तलाग दिया था, तलाग देने के बाद, हमारे मेरे अंकल के सामने में, सब के सामने में फोन पे तलाग दिया था, तलाग हमारे में एग्री होता है ऐसा, और इनको अच्छे से पता ही एक चीज़, उसके बाद हमारा निकाह हुआ, कोट में, इन्होंने कनवर्ड की चीजे, मुस्लिम रिती रिवास में हम दोनों की शादी होई, ठीक है, शादी होने के बाद, आज ये 2022 में इनकी आँके खुलती है, कि मैं उनको साधे कागज पे साइन ले ली, साइन लेने के बाद, मुस्लिम वाला कनवर्ड करने की इनको कोशिश की, हिंदु ये गंदा खेल खेल रहे हैं, जबकि मेरे पास पूरूफ है, मैं साइन ले लूँगी न, अंकोठा काटके तो नहीं लगा दूँगी, और इन्होंने शादी की वो वकील भी अल्ला का शुकर है कि जिन्दा है, जिन्होंने हमारे शादी कराई साथ में, बांदरा कोट में, तो ये न, बहुत गंदा खेल खेलते हैं, हिंदू-मुस्लीम का, लड़कियों को पटाना, सिंदूर वाला बाबा बन जाना, तो ये एक्शली सिंदूर वाला प्रोडूसर बन चुके हैं, और ये चाहते हैं, आईशा एमन जो है, वो मॉडल है, जहाज की इंजिनियर है, तो उसको खोना नहीं चाहते है, कि कोई वो कहते है, वो हीरो है, तुम जीरो है, और मैं जीरो हो, तो तुम मेरी जिंदगी क्यों बरबाद किया है, वै, क्या कसूरता मेरा, अच्छा कासा काम कर रही थी मैं, आपको कैसे पता चला कि उनकी बीवी है, उनके एक दोस्त ने कहा था, या आदमी अच्छा नहीं है, और शादी शुदा है, फलाना डिकाना, लेकिन मैं इन्होंने मुझे अपने बातों में इस तरीकर से कर लिया था, कि मैं यकीन कर ली थी कि चलो ठीक है। ये सच बोल रहे हैं। शादी हो गई, सब ठीक है, अच्छे से रहन ले गए। फिर सादी के बाद पता चला कनफम üzerब की तीन बच्चे हैं। आचल मिश्रा, श्रा और और यसं मिश्रा। 3 दो बेटी, एक बेटा। उसके बाद नेहा मिश्रा भी है, नेहा मिश्रा किसे एक बेटी और एक बेटा भी है, ये मुझे फाइनली अब भी कुछ दिन पहले पता चला है कि वो भी बीबी है और उनसे भी दो बच्चे और उनको भी 35,000,000 का कुछ घर वर दिया है क्योंकि 2013 से लेकर कि अभी तक केस च जरूरत है, मैं सच बोच सकती हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि इस इंसान ने मुझे इतनी बुरी तरीका से दोका दिया है, दो बच्चे के साथ छोड़ दिया, चोड़ने के बाद, जो भी चीज़े हैं, मैं बहुत लंबी कहानी है, क्या बता हूँ मैं पहली बीवी जो है, वो घर पे है, इनके माता पीता समालते हैं, वो देखते हैं, ये बस तीन बच्चा किये और उसको छोड़ दिये, घर में, उससे कोई रिष्टा नाता नहीं रखते, फिर दूसरी को पकड़े नया मिश्रा को, वो कानपुर की रहने वाली है, खुब उ जो राई का दाना होता है ना, सरसो का दाना, इतनी भी खता कभी नहीं की मैं, मेरे बच्चे स्कूर में पढ़ते थे, मुझे बोर्डिंग मिलने के लिए जाना पढ़ता था ना, उनसे पूछ के जाती थी, नहीं बोलते थे तो नहीं जाती थी, हमेशा बहुत तकलीफ दि कर दोक्ता में, मैं बहुत दिप्षेन थी, मेरे तीनों बच्चे मुझे संबाला है, अगर मैं ब हाँ द сторड अर मैं जिन्दा बैट यू, तो मैं तीनों बच्चे के बज़े से बैठी हूं, मैं घर में करके रोती रहती थी, कौहल करती थी, मैं गाल, गंदी-गंद अभर मेरे को बोलते हैं कि मुझे बेटी के साथ नंको जैल वेज उगा शायद मैं अभी आप फिर आप वको लेती तेम ना लेती मेरे को बोलते हैं थो कि मैस का बता ॡ आहार जगह मुझ मारने किएहां। इंसाब चाहिए इंसाफ चाहिए पुलिस वारों से आप मिली तो किसी तरी की चीजे उनकी तरफ से पॉजिटिव मिली या कोई चीज भी आते हैं मुझे आम बोली पुलिस एस्टिशन से कुछ भी हेल्प नहीं मिला है ना इंसाफ मिला है मेरे हस्बेंड के लिए आयशा सुपरिया एमन सबसे अवल दर्जे पे हैं और पैसा वो कमाते हैं नेट्वकिंग लाइन से लखनों में पूरे यूपी इस्ट में उनका बड़ा विंडर है वो बहुत बड़े बड़ा काम है वहां से पैसा ला रहे हैं और यहां पे लड़कियों में खुब उड़ा रहे हैं आपका कहने मतलब वो जो पिच्चर रहा थे लड़कियों से आप आयशा करने की अच्छा पता है मेरे को क्या बोला उन्होंने मैं तो पानी हूँ बहूंगा ऐसे करके बहूंगा और रोकने की कोशिस मुझे मत करना फिल्म दस्ट्री में तो फिरी लड़कियां मिलती है पैसे भी खर्चा नहीं करने पड़ते और वो भी अच्छे से अच्छी मतलब उनके नदर में क्वाल्टी बेस होती है और बहुत फिरी तो वो यहां पे प्रोडिशर का काम करने है कि नाम पे वन इंटर्टेन्मेंट जो बैनर को चमकाएंगे न और बहुत हाइप पे ले करके जाएंगे तो वो लड़कियों को यूज करने आए बेसिकली कि उनक हो गया ना उसको शांत नहीं होता है बुड़ापे में भी इसको तरकार सी कहा गलत है इनसाफ चाहिए मुझे और ऐसे इंसान को ना जल्द से जल्द और सक्त सजा मिलनी चाहिए मैं गलत हूं पूरूफ करें वो नेहा मिश्रा गलत है दूसरी बीवी उनकी पूरूफ करें पहली बीवी जो घर में है उनको तो अस्तखफरूला उनको तो कहते हैं कि मेरी बेटी एक ही है आचल मिश्रा बाकी दो बच्चे मेरे बाप के बाप का है ऐसा को याद भी बोलता है और यह क्या इनका एक बहुत बड़ा वह है इसक्रिप्ट है यह पहली बीवी पे पहली वाएवर को तुमारे बच्चे को पाणने वाला यह आदमी है तुमka की वाईफ हो कभी बरुणति की वाईफ हो कभी बिंख वाले की वाईफ हो पता नहीं ही क्या क्या-क्या मेरा पण। वोईश डिगॉड भी और फोटो वीटो भी है, जो मैसिज से हुआ है, बात जिए, तो ये कवार बनते हैं, फसाते हैं, और वो बोलती है, आईशा सुपिरिया एमन बोलती है, कि ये इमोशनली फसाते हैं लड़कियों को, कि मैं ये स्ट्रगल किया, वो स्ट्रगल किया, ऐस को घर दो कि गरिन में नौ साल से एक घर में रह रही हूं एक पूरी सुसाइटी मुझे जानती यह ने यह सकता कि यासमिन ने बद्विधि से किसी से बात किये और यह मुझे एका करेक्टर लाइस साबित करने पर लोग गहां मैं निका था लगे रहो मुझे कोई प्रॉब्ल अगर बीबी है तो अभी गल्फ्रेंड है तो भी पूल मिला करके मेरे हिसाब से चोथी वाइफ है वो और वाइफ नहीं है तो मेरे को जो इस टार्टिंग में जब उसको पता नहीं थी चीज़े तो मुझे फोन करके गाली वक्तिय गंदियंदी मैंने भी गाली उसे दिये त कि मेरा घर बरबाद हो रहा था उसके वज़े से आयाशी तो उन्होंने बहुत की लेकिन आईशा सुपेरिया आयमन को सब कुछ पता था उसके बाद भी मेरे हजबन का साथ नहीं छोड़ी कितनी बेरहम औरत है कि साथ में बैटी है अब बैट करके अगर मैं उसके जगर प और पी सच बोल दोघं़ ते रहे अइसा या मन मुझे कहते हैं त्रय बच्चे को अभी देता है क्या Case तेरे घर कधिन अभी बहुता है क्या तुझी गौण होति है पोलने वाली क्या रफ्रेंट्सटावे क्शलों हो कशंती बॉलने उन्होंने शादी करने के लिए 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 चार दीवारी के अंदर वो कवारे बन गे नेहा मिश्रा से शादी करने के लिए करेक्टर लेस्ट बता दिया तो उनका ये चलता रहता है मुस्लिन धर्म कबूर किया उन्होंने में सब्सक्राइब कुछ भी आइडिया नहीं था और जैसे वहां पर लिए वकेल को ये चिज़ मुझे कहनी चाहिए इनको कहनी चाहिए बस जो भी मेरी पास प्रोफ है मैं धिखा सक्याइब कि अल्ससराइब क Ś erm negativity ये पहले उन्होंने मुस्लिम धर्म कुबूल किया, निकाह किया, नाम चेंज हुआ जो भी पुरूफे में दिखाती हूँ, उसके बाद हम साथ में रहने लगे बहुत अच्छे से, लेकिन आगे का जो भी स्ट्रॉंग जो पेपर होता है, क्या बनता है, कैसे क्या है, मुझे इत तो क्या, जब आपका उनके साथ में अफैर हुआ, तो आपने कभी चानने की पोशिश नहीं की, कि इनका बेटराउंड क्या है, क्या ये शादी शुदा है, या नहीं है, कहां रहते हैं, क्या आपने की चानकारी लेने की पोशिश नहीं की? लेकिन वो बंदा हमेशा एस्क्यूज रखा, मेरी दो बहन है, बलके उनके पास चार बहन है, उन्होंने आज, अब मुझे पता चला है, दो तीन मेने पहले कि उनके पास पहले तो पता चला है, एक बहन और है, तीन बहन, फिर बता चलता है, चार बहन है, दो उनकी बड़ ही जो छोटी इन से हैं जो इनको पूरा सपोर्ट करती है कि भाई है मेरा जो करता है बऊध बढ़िया करता है करते रहू आज्यासी तो उस इड़े में बहनों का बड़ा हाथ है जिसमें निक्की सबसे नंबर वन पे आती है तो मैं कोशिश में बहुत जानने की लेकिन ये मेरे कुँ कभी भी घर नहीं लेकर गए घर लेकर के नहीं गे तो गोंडा नहीं गे तो मुझे कुछ पता नहीं चौला क्वर्ट कुफाई ती इस समास से परे रखते थे तो वहां मैं जाती थी, वहां के जाने के वज़े से वहां के समाज, वहां के लोग मेरे को जानने लगे कि मैं इनकी वाइप हूँ, नहीं तो शायद आज मैं आपके सामने में कुछ कही नहीं पाती, लखनो में आप तो मुझे गोंडा में भी सब जानते हैं, लखनो में भी स सब जानते हैं, 2017 सब जानते हैं और अभी मुंबई में तो सब जानते ही थे, जो भी फिल्म इंडस्ट्री में इनके थुरू काम की या पहले से काम की तो जानते ही हैं. नव साल का आपका रिलेशन है, आपने मता है, तो कब आपको पता चला कि उनकी शादी हो चुकी है, और उसके बाद में क्या रवयाता आपका है? मेरे हजबन कहते हैं, तुम सीधी साधी ब्योकूफ और CH वाला वाड यूज करते हैं, कि तुम वह हो, मेरे को जब पता चला, फाइनली के शादी शुदा है, एक, दुसरी का तो इनोंने हमेशा अभी पता चला, मेरे को कभी बताया है नहीं, अन्ना बात करवान, सीम तक च अचला से दी, उनी के पैसे से दी, शॉपिंग करके, तो मैं बहुत कोशिश की कि परिवारवन को जानू, समझू, उनके बारे में जानू, लेकिन वो हमेशा मुझे ऐसे हाइड करके, चुपा करके. पुलिस वालों से जब आप मिली, तो अब तक मुस्लिम धर्म उन्होंने पुलिस अरे के से अपनाए लिया, और हिंदु धर्म में ये शादी, उने के बाद उसी शादी नहीं किया जाता, जब सा तलाक नहीं होता, तो इस पर आपने पुलिस वालों से बात की? एक्चिलि मेरे पैर में अभी थोड़ा आराम है मेरे को, तो एक बार मैं गई थी, लेकिन उस वक्त जो दीन में होते हैं, जो डे वाले, ड्यूटी करने वाले होते हैं, उस टेम थे, नाइट वाले थे नहीं, तो उन लोग मेरी नहीं सुने, फिर मुझे वापस घर आना प यह बहुत इंपोर्टन्ट, आयाश नंबर वन वो है, लड़कियों को फसा करके इमोशनली संदूर मंगा सुत्र पिनाते वो है, मुझे तो फाइनली भले रदी पेपर, वो कहते हैं, या रदी पेपर है, अल्ला का शुकर है, पूरूफ तो है, थोड़ा या जादा, मैं नौ साल के रिष्टे में मेरे पास तीन से साड़े तीन लाग तक का जेवर होगा, जो उनका मैं लूटी हूँ, मेरे दो दो अकाउंट से चरचर पच पच लाख रुपे, जो भी एक का मुझे पता की चार लाग प्लस और एक का नहीं पता की कितना लाग, वाई के एम नाम नहीं है उनका नाम अश्रफ अलिए, तो मेरा पहले का जो पुरूफ के अक्काउंट में राएक अकाउंट है, यासमीन अश्रफ अलिए, वो आकाउंट से रिष्ट यहां की, वहाँ के ब्राच यहां, तो मुझे पता चलता है कि इस पे तो लोन है, मैं इन से पुछ तीन ह तो बोलता रहे मैं कम्प्लीट कर दूंगा तो यह मैनेजर का काम है मेरे को बुलाना साइन लेना मेरे बिना पर्मिशन के यह अकाउंट कैसे खोले और अकाउंट खोल करके लोल ले ली और मुझे खबर भी नहीं खैर मेरे पास साड़े तीन लाग का जेवर के अलावा मैंने इन से कुछ लूटा नहीं है जो मेरे बच्चों का खर्चा है जो मेरे चीजे हैं बस दो वक्त की रोटी दो जोडी कपड़े नसीब हुआ है और इस मुंबई में जो यह रेंट इस घर का रेंट देते हैं और क्या बोलते कि खाना देते हैं बहुत महेंगा उनको पढ़ र मैं उनको शायद 7 या 8 सेप्टेंबर को मैं मैंने उनको यह कहा कि ऐसा है कि अगर आईशा की वज़े से मैं बहुत डिप्रेशन में थी मैंने का आप दोनों का लफड़ा खतम होने वाला नहीं है और मेरे को आप इससे खतम कर दो आप चाओ तो मेरे को छोड़ो ने तो मैंने कभी बात नहीं कि लालज है मैंने ऐसी गुस्ति में का मैंने का यह देर करोड का घर देना पड़ेगा पचास लाख रुपए देना पड़ेगा नहीं तो मैं 1st October को मैं आपके खिलाफ step ले लूँगी कानूनी बस मेरा यह औरली ऐसा कहना था नौर्मली उनको कागस पेपर पे लेकर के प्लेन पेपर पे एक दूसरा कि मेरी पतनी है विजे लक्षमी मिश्रा और मेरी दो पुत्री और एक पुत्र है तो मैं कौन हूँ मैं तेरी कोन हूँ फिर और उसके बाद क्या हुआ कि पैसा हमेशा लूटती रही अब मैं उनसे 50 लाक रुपिया मांग रही हूँ जिसके ना देने पर मैंने ने चार-पांच लोगों के साथ लखनों में मैं उनको मारी हूँ फीटी हूँ बहुत बुरी तरीका से किस डेट को? 20 जुलाई को 19 जुलाई, 20 जुलाई, 21 जुलाई का प्रूफ है मेरे पास कि लखना, ओब्रोई स्पिरिंग में, मुंबई में, उनके साथ में मैं भी जिम की हूँ और वो तो जिम करते ही हैं, अगर मैं जिम भी नहीं की होंगी तो उनके साथ रही होंगी कॉफी पी रहे होंगी उनके जिम के बाहर रूम में रही होंगी वो तो यहां थे जिम कर रहे थे उन्होंने फियार किया है बहुत गंदी तरीका से निउस्पेपर में निकलवाया है मेरे मुझे मैं और डिप्रेशन में चलीगे कि यह क्या तमाशा है क्यों कि उनको किसी भी तरीका से मुझे साइड करना था कि आईशा एमन आए आईशा सुपिरिया एमन आए ये मेरे निकाह का पेपर है मेरे पाल अभी औरीजिनल नहीं है ये कॉपी है ये 2014 बीस फर्वरी का है ये है जो इन्होंने नाम कनवर्ट किया था दोकादरी से शादी करने के लिए सिर्फ लड़कियों को और और ओर्टों को यूज करने के लिए इनका ये काम है बहुत अच्छी तरीका से इनको आता है अब वह प्राइब आता है पर लुखकर इंगा हैं? अच्छा और है? पूरा पिखाने की जरून? पिखाना है मैं? यह दुखाना है वो डिकमेंट है दुखाई है यह दिखाई है मैं यह वो बोलु ना यह वो पेपर है जो मैं आज अप्लिकेशन देकर के आई हूँ, पोशिवर अप्लिकेशन में, कि मुझे धंकी देते हैं, दो मरतबा धंकी दे चुके हैं, कि मैं तुमको दस बंद्रालाग रुपे दे करके मरवा दूंगा, और कल दूंकी दिये हैं, कि तुमारी बेटी के सा सिरी वास्तव मुझे 2021 में भेशती है, कि यह तुमारा आदमी यहां पर यह सब्सक्रा हुआ है, कि मुझे तुमारा नंबर चाहिए वगरा वगरा यह पूरा अनुष्का सिरी वास्तव को फसाया किस तरीका से, मेरे बारे में गलत-गलत बोल करके यह उसका है, मुझे बोल पर इसमें लिका वा इसमें लिखा हुआ है, फील्म के नाम पे वेलिंग के बहानें मुझे यूजस किया और मुझे फसाया च się बगरा,लिभा एब माय के लिए लिक इंवम इनलत टृटनी भायकर उनलत-विदी है